जम्मू-कश्मीर में विधानसभा चुनाव की शुरुआत हो गई है और अभी भी हर पॉलिटिकल पार्टी अपना पूरा एफर्ट लगा रही है अपनी अचीवमेंट बताने के लिए, और अगर वो सत्ता में आते हैं तो वो लोगों के लिए क्या-क्या करेंगे वो सब बताने के लिए। इसी बीच में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी अचीवमेंट्स और अपनी कमिटमेंट्स, वो कमिटमेंट जब वो सत्ता में आएगी वो लोगों के लिए करेगी, वो सब सामने रखी हैं। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ने कई अचीवमेंट्स पूरी की हैं, जैसे कि 12 लाख से ज्यादा किसानों को 3000 करोड़ रुपए प्रोवाइड किए गए हैं प्रधानमंत्री किसान योजना के अंतर्गत। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि इस योजना की वजह से किसानों को फाइनेंशियली स्टेबल किया गया है। उसी के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी यह भी कहती है कि जम्मू-कश्मीर में लेवेंडर कल्टीवेशन की वजह से छोटे किसानों को फायदा हुआ है, उन्हें फाइनेंशियली स्टेबल किया गया है। लेवेंडर कल्टीवेशन को पर्पल रेवोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है जम्मू-कश्मीर में, और इसी की वजह से कई जम्मू-कश्मीर के इलाकों के किसानों को फायदा हुआ है। उसी के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी ने अपना मैनिफेस्टो भी जारी कर दिया था और भारतीय जनता पार्टी ने यह भी कहा था कि अगर हम सत्ता में आते हैं तो हम अपने वादे जल्दी से जल्दी इंप्लीमेंट करेंगे। भारतीय जनता पार्टी अपने मैनिफेस्टो में कहती है कि अगर वो सत्ता में आते हैं तो वो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की जो राशि अभी छह हजार रुपये मिल रही है उसमें चार हजार की बढ़ोतरी करके उसे दस हजार रुपए कर देगी। और साथ ही साथ जम्मू-कश्मीर में जो बिजली के बिल आज के वक्त पेंडिंग है उसमें 50% की राहत भी देंगे। तो आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें।